हे एवरिवान आज मैं बनाऊंगी लेफ्टोवर राईस से पकोडा इस सिचुएशन में हम कुछ भी चीज वेस्ट नहीं करेंगे अगर आपका लेफ्टोवर राईस बच जाए तो टेंसन लेने का कोई बात नहीं है इस से एक क्रिस्पी पकड़ा गना के आप स्नेक्स में खा सकते हो अगर आपकी राईस बच जाए तो टेंसन लेने की कोई बात नहीं है लेफ्टोवर राईस से बहुत अच्छा पकोड़ा बनते हैं चलो देखते हैं कैसे मैं पकोड़ा बनाती हूँ पहले है राईस को हमें पुड़ाशा स्मेफ्ट कर लेना है मैं हातों से ही कर रही हूँ अब मैं इसमें प्यास तमाटर ग्रीम चिली डाल देती हूँ मैंने इसमें कुछ लेसुन को चॉप्ट करके डाला है इससे टेस्ट बहुत अच्छा होता है इस बोल में मिक्स करना प्रॉब्लेम होगा इसलिए मैं दूसरे बड़े एक बोल ले लेती हूँ अब इसमें डालूंगी एक ओर के मैंने इसमें दो एक डाला डालती हूँ स्वाद के अनुसार नमक थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालूंगी थोड़ा सा जीरा विसको अच्छे से मिक्स करूंगी फ्राइब करने के लिए मैंने फ्राइब पैन में ओयल डाल दिया है पकोड़े की मिक्सटर विल्कुल रेडी है अब चलो इसमें प्राइब करने चलो देखो फ्रेंट्स एक्सार प्राइब कैसा अच्छा फ्राइब हुआ है बहुत ही पंटाइम में आपने बना सकते हो अगर रेसिपीस आपको पसंद हुए प्रीज देख लाइब कर देना और प्रेंज और कानिवी के साथ श्यार करना मत्भूलना अगर आप में चलों के नहीं हो प्रीज टानल को सब्सक्राइब कर देखो फ्रेंड्स एक बन गई मेरी क्रिस्पी लेफ्टोवर्ड राइस कोड़ा